Welcome to my channel. यदि आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते और देखते हैं पहला क्वेश्चन। एक चाय विक्रेता पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम तथा बीस रुपये प्रति किलोग्राम चाय को मिलाता है, ठीक है। वह दोनों प्रकार की चाय को किस अनुपात में मिलाए कि मिश्रण का मूल्य सोलह रुपये प्रति किलोग्राम पड़े, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे इसको, आइए देखते हैं। एक कितने का है, एक पंद्रह रुपये किलोग्राम का है, दूसरा बीस रुपये किलोग्राम का है। इन दोनों को मिलाना है कि जो है लास्ट मिलाने के बाद सोलह रुपये प्रति किलोग्राम पड़े, तो सोलह यहाँ कर देंगे, माइनस कर देंगे। इन, इन क्वेश्चनों को मिश्रण वाले क्वेश्चन को ऐसे में सॉल्व करते हैं और आंसर आसानी से आ जाता है, ठीक है। माइनस कर दिए, कितना आ जाएगा, बीस में से चार और क्या है एक, तो कितना अनुपात हो गया, चार अनुपात एक। तो क्या बोला, किस अनुपात में मिलाया जाए, तो चार अनुपात एक में मिलाने पर ये जो सोलह रुपये प्रति किलोग्राम उसे पड़ेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सात लगातार संख्याओं का औसत अट्ठाईस हो तो इनमें से बड़ी तथा छोटी संख्या बताइए। तो क्या बताना है, बड़ी तथा छोटी संख्या। माना बड़ी संख्या, माना छोटी संख्या x है तथा बड़ी संख्या x प्लस सिक्स है। अब ये कहाँ से आया ये देख लेते हैं। माना सात लगातार संख्या बोला है तो माना छोटी संख्या x है, ठीक, फिर x प्लस वन है, फिर x प्लस टू है, ऐसे करके सात संख्याएं लेनी है। तो क्या बोला है, तो x plus x plus six औसत निकालें, कितना दिया है ट्वेंटी एट, ठीक है। तो टू एक्स हो जाएगा प्लस सिक्स हो जाएगा, ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। तो एक्स बराबर हो जाएगा, ये छः माइनस चला जाएगा, कितना पचास आएगा, डिवाइड बाई टू हो जाएगा, कितना है ट्वेंटी फाइव। एक्स की वैल्यू कितना आ गई ट्वेंटी फाइव, तो एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगी ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो और एक्स प्लस सिक्स कितना हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्स में थर्टी वन। तो छोटी संख्या पच्चीस हो गई, बड़ी संख्या कितना हो थर्टी वन। तो राइट आंसर क्या हो इसका बी, ट्वेंटी फाइव का थर्टी वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, POINT91, ठीक है। और अगर आपने इससे पहले मैथ की वीडियो नहीं देखी है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ से मैथ की वीडियो आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सोना पानी से उन्नीस गुना भारी है, तांबा पानी से नौ गुना भारी है, दोनों धातुओं को किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण पानी से पंद्रह गुना भारी हो, ठीक है। तो ये मिश्रण क्वेश्चन है, तो इसको ऐसे सेम करेंगे। सोना नौ है, तांबा नाइन है, कितने पे मिलाना है, पंद्रह पे, ठीक है। माइनस कर देंगे और इसको उन्नीस में से पंद्रह माइनस कर, कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो छः और चार को डिवाइड कर देंगे, कितना आ जाएगा, तीन दो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीन अनुपात अगर दो में मिलाता है तो, तो मिश्रण पंद्रह गुना भारी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी कक्षा में तीस छात्राओं की औसत आयु अठारह वर्ष है, यदि एक शिक्षक की आयु शामिल कर ली जाए तो औसत में एक वर्ष की वृद्धि होती है, तो शिक्षक की आयु बताइए, ठीक है। तो टोटल स्टूडेंट कितने हैं, तीस है। अब एक शिक्षक को ऐड कर लेंगे, कितने हो जाए, इकतीस हो जाएंगे। तो पहले तीस छात्रों को निकाल लेते हैं, तीस इंटू अठारह तो कितना हो जाएगा, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो पाँच सौ चालीस हो जाएगा। इक्वेशन एक हो गया। अब कहता है एक छात्र को ऐड कर लेंगे तो नंबर ऑफ कितना हो जाएगा, इकतीस हो जाएगा, और औसत कितना बढ़ जाता है, एक बढ़ जाता है, उसको ऐड कर लेंगे इसको भी। अब मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाता है, फाइव एट नाइन, इक्वेशन टू हो गया। तो शिक्षक की उम्र निकालनी तो इसको माइनस कर देंगे, फाइव एट नाइन और फोर फाइव फोर जीरो, ठीक है। तो माइनस करने में कितना आ जाएगा, ये फोर्टी नाइन। तो शिक्षक की आयु कितना हो जाएगी, उनचास वर्ष, कितना हो जाएगी, उनचास वर्ष। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। और इससे पहले मैथ की कुछ वीडियो अपलोड की गई हैं, जिसको आप हमारे प्ले यूट्यूब के प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। कोई धन आठ परसेंट की दर से चार वर्ष में छः हज़ार छः सौ में मिश्रधन देता है, तो मूलधन ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना है, मूलधन ज्ञात करना है, ठीक है। तो माला मूलधन क्या है, एक्स है, तो ब्याज निकाल लेंगे यहाँ से हम। ब्याज क्या होता है, एक्स मूलधन इंटू दर इंटू समय अपॉन हंड्रेड। दर दिया हुआ आठ, समय दिया हुआ चार वर्ष, ठीक है। यहाँ मिश्रधन की वैल्यू दी हुई है, तो मिश्रधन क्या होता है, मिश्रधन होता है ब्याज प्लस मूलधन। तो ब्याज की वैल्यू क्या है, यहाँ से लिख लेंगे, ये ब्याज की वैल्यू आ गई है, एक्स इंटू मल्टीप्लाई हो जाएगा कितना हो गया थर्टी टू हो जाएगा अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, प्लस मूलधन कितना दिया हुआ है, क्या एक्स माने हैं, और मिश्र धन कितना दिया हुआ है छः सौ, छः हज़ार छः सौ, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर लेंगे कितना हो जाएगा टोटल, ये हो जाएगा छः हज़ार छः सौ, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा one thirty two x upon hundred, ये हो जाएगा। तो ये कैलकुलेट कर लेंगे टोटल हो जाएगा सिक्स हज़ार छः सौ वन थर्टी टू और ये हंड्रेड ऊपर चला जाएगा। तो क्रॉस कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाएगी पाँच हज़ार। तो कितना आ जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाएगा एक्स बराबर, जब इसको कैलकुलेट करेंगे छः हज़ार हंड्रेड मल्टीप्लाई हो जाएगा अपर वन थर्टी टू, तो इसको क्रॉस कर देंगे तो कितना आ जाएगा एक्स बराबर फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो मूलधन कितना हो जाएगा फाइव थाउजेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। POINT91, चलिए, कोई धन कितने प्रतिशत ब्याज की दर से पाँच वर्ष में तीन गुना हो जाता है? तो क्वेश्चन में दिया क्या क्या है, टाइम दिया हुआ है पाँच वर्ष, मिश्र धन दिया हुआ है तीन गुना, तो मूलधन क्या माने हैं, तो ठीक है मूलधन क्या माने हैं, एक्स माने हैं। माना मूलधन क्या है, इसका प्रिंसिपल एक्स है। तो इसका इंटरेस्ट ज्ञात कर लेंगे। इंटरेस्ट ज्ञात करने के लिए क्या होता है, ये मिश्र धन में मूलधन को माइनस करते हैं, एक्स माइनस कर देंगे तो ब्याज कितना आ जाएगा टू एक्स, ठीक है। मिश्र धन दिया, मूलधन माइनस कर देंगे तो ब्याज निकल आएगा। तो हमें इसमें क्या निकालना है, आर की वैल्यू निकालनी है। तो ये हो जाएगा फॉर्मूला हो जाएगा ब्याज बराबर मूलधन दर इंटू समय कितना दिया है पाँच वर्ष अपॉन हंड्रेड। एक्स एक्स कट जाएगा, पाँच से कितने बार जा रहा है दो बार चला जाएगा, कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा। इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो बीस दूना चालीस, कितना चालीस परसेंट। तो एक्स की वैल्यू कितना आ गई, आर की वैल्यू कितना आ गई चालीस परसेंट, ठीक है। तो देखिए ये जो तीन गुना है ना, तो किसी धन का तीन गुना हो जाता है, मतलब ये मिश्र धन दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक ट्रेन 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक बिजली के खंभे को 40 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की लंबाई ज्ञात करना, ठीक है, एल ज्ञात करना है, कितना है ट्रेन की लंबाई। अब 36 किलोमीटर प्रति घंटा है, चाल दिया हुआ है, चाल कितना दिया हुआ है 36 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि ये जो सेकंड है यूनिट सेम हो जाए, यूनिट सेम हो जाए, इसलिए इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं। अगर मीटर सेकंड में इसको कन्वर्ट नहीं करेंगे तो फिर 40 को फिर हम इसको मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, सेकंड है उसको मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा।
ठीक, चलिए तो ये हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, दस मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो चाल हो गई दस मीटर पर सेकंड, लेंथ निकालना है, समय कितना दिया हुआ है चालीस सेकंड, तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा चार सौ। तो ट्रेन की लंबाई कितना हो गई चार सौ हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 160 मीटर लंबी एक ट्रेन जिसकी गति पचास चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार करेगी? ठीक, तो यहाँ पे ट्रेन की लंबाई कितना दी है, इसमें दो लंबाई दी हुई है, एक ट्रेन की लंबाई दी हुई है और एक प्लेटफॉर्म की लंबाई दी है, तो इनको दोनों को ऐड कर दिया जाता है। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि जब ट्रेन प्लेटफॉर्म को, ये ट्रेन, ये प्लेटफॉर्म है और ये ट्रेन है, जब ट्रेन प्लेटफॉर्म को पार क्रॉस करती है तो अपनी लंबाई को भी पार करती है, ठीक है, दोनों ऐड हो जाएंगी प्लस ये 200, तो कितना हो जाएगा ये 360। अब इसको, अब चाल को मीटर पर सेकंड कन्वर्ट कर लेते हैं तो हो जाएगा कितना हो जाएगा 15 मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। अब फॉर्मूले पुट कर देते हैं, बराबर चाल दूरी बटे समय, टी, तो टी निकालना है तो टी बराबर हो जाएगा सिक्सटी अपॉन फिफ्टीन, तो पंद्रह दूना तीस और चौको साठ, कितना हो गया चौबीस सेकंड, कितने में चौबीस सेकंड में पार कर जाएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इनका पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से पीडीएफ मिल जाएगी। और आप प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ से मैथ की कुछ और वीडियो डली हैं, उनको आप देख के प्रैक्टिस कर सकते हैं। यदि ए तथा बी किसी काम को क्रमशः सोलह तथा चौबीस दिन में समाप्त करते हैं तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे? क्या बोला, दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे? तो ए कितने दिन में, सोलह दिन में समाप्त करता है, बी कितने दिन में समाप्त करता है, चौबीस दिन में। तो ए के एक दिन का काम क्या है, वन बाई सोलह, अब सोलह और सात मिलकर करते हैं, प्लस बी के एक दिन का काम वन बाई चौबीस, इसका एलसीएम निकाल लें कितना आएगा फोर्टी एट, कितना आएगा फोर्टी, फोर्टी एट। आप सभी से एलसीएम बनता होगा निकालते, अगर नहीं बनता तो आप मैथ के प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ से आप एलसीएम निकालना सीख जाए, देख लीजिएगा तो आपसे बनने लगेगा। चलिए, तो कितने बार चला जाएगा, तीन बार चला जाएगा, ये दो बार चला जाएगा, तो एक दिन का काम कितना हो गया फोर बाई एट्टी, तो टोटल काम हो जाएगा फोर्टी एट बाई फाइव। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए।